श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए गए सभी उपाय हम इस चैनल पर करके बताते हैं ताकि आपको सभी उपाय आसानी से समझ में आ सकें। सोमवार की अष्टमी जो कि 20 नवंबर को पड़ रही है, सोमवार के दिन साल की सबसे आखिरी है ये अष्टमी और साल में एक दो बार ही पड़ती है। तो आज के दिन सोमवार की अष्टमी के दिन अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो आपके सारे काम सफलतापूर्वक पूर्ण हो जाते हैं। तो गुरुजी ने बताया है कि पांच पेड़ के पत्ते, पांच वृक्ष के पत्ते, आप किसी भी वृक्ष के पत्ते ले लीजिएगा और एक श्वेत फूल, सफ़ेद फूल लेकर महादेव के मंदिर में जाना है और वो पत्ते और एक सफ़ेद फूल अशोक सुंदरी माता जी को स्पर्श करा के महादेव के ऊपर चढ़ा देना है। जैसा कि आप लोग वीडियो में देख सकते हैं, मैंने स्पर्श कराने के लिए रख दिया है, आप तुरंत भी उसको चढ़ा सकते हैं। स्पर्श करा के और आप महादेव के ऊपर चढ़ा दीजिएगा, निर्मलेश्वर भगवान का नाम लेकर, निर्मलेश्वर महादेव का नाम लेकर। अगर आप इस तरीके से चढ़ाते हैं पांच वृक्ष के पत्ते और एक सफ़ेद फूल सोमवार की अष्टमी को, तो आपके सारे काम सफलतापूर्वक पूर्ण हो जाते हैं। ऐसा गुरुजी ने अपनी कथा में बार-बार बोला है। तो ये जो अष्टमी है ये साल की आखिरी अष्टमी है, सोमवार की अष्टमी 20 नवंबर को। तो आप ये उपाय बिल्कुल कीजिएगा, भूलिएगा मत और प्रदोष काल में कीजिए। चलिए अब बढ़ लेते हैं हम अपने दूसरे विशेष उपाय के साथ। गुरुजी ने बताया है कि गाय का दूध लेना है, ध्यान रहे गाय का ही दूध होना चाहिए, और एक कटोरी में ले लीजिए। अगर आपके यहाँ चांदी की कटोरी है तो चांदी की कटोरी में ले लीजिएगा, नहीं तो आप श्रद्धा भाव से लीजिए। और एक ये जो बेलपत्र है इसको इस दूध में डाल दीजिए, ठीक है, दूध में डाल दीजिए। वीडियो अच्छे से देखिएगा और ये भी सोमवार की अष्टमी के दिन ही करना है। प्यारी सी बेलपत्र दूध के अंदर डाल दीजिएगा। पूरे घर में जितने भी आपके घर में घर में जितने भी कमरे हैं सभी कमरों में आप, रसोई घर में सब, पूजा घर में सब में घुमा दीजिएगा। अगर आपके यहाँ बहुत ज़्यादा कलेश हो रहा है, धन संपदा नहीं आ रही है, बहुत ज़्यादा बीमारी बन गई है, तो ये उपाय बिल्कुल करिएगा सोमवार की अष्टमी के दिन। आपकी सारी जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा है वो घर से बाहर चली जाएगी। घुमाने के बाद अब आपको महादेव के ऊपर चढ़ाना है। ध्यान रहे ये दोपहर के 12 बजे करना है उपाय। और निर-, ये जो नाम लेना है वो लेना है आपको अवधूतेश्वर भगवान का नाम लेकर, अवधूतेश्वर भगवान का नाम लेकर, महादेव का नाम लेकर 12 बजे करना है, दोपहर की 12 बजे, ठीक है। अब चलिए बढ़ लेते हैं अपने तीसरे विशेष उपाय की तरफ। देखिए, इसमें लेने हैं आपको काले तिल, ये भी सोमवार की अष्टमी के दिन करने हैं। और जितने भी उपाय हम इस वीडियो में बता रहे हैं, आप कोशिश कीजिएगा प्रदोष काल में कीजिए, क्योंकि प्रदोष काल दिन का सबसे अच्छा जो पहर होता है वो प्रदोष काल होता है। इस समय हरि और हर दोनों मिलते हैं, शिव शक्ति मिलते हैं, सभी जो देवी देवता हैं उनका मिलन का समय होता है, तो प्रदोष काल में ही कीजिए। आपको लेना है काले तिल और थोड़ा सा शहद और पांच मूंग के दाने, ठीक है। ये उपाय बहुत ही विशेष है, इसको ध्यान से सुनिएगा और ये ये उपाय जरूर से कीजिएगा। देखिए, आपको क्या करना है, सबसे पहले जो काले तिल हैं वो महादेव के ऊपर चढ़ा देने हैं। चढ़ाने के बाद दो बूंद शहद डाल दीजिएगा और फिर लेना है आपको वो जो शहद है वो उससे आप महादेव को अच्छे से उनको लगा दीजिएगा, ठीक है, हाथों से खूब अच्छे से लगा दीजिएगा शहद। उसके बाद एक लोटे में, जो तांबे के लोटे में जल लेके जाएंगे, उससे उनको नहला दीजिएगा, साफ कर दीजिएगा। वहीं फिर आपको पांच मूंग के दाने लेने हैं और ये श्रम्भेश्वर भगवान का नाम लेना है। किसका लेना है? श्रम्भेश्वर, ठीक है, महादेव का नाम लेना है। पांच मूंग के दाने अपनी मनोकामना के साथ चढ़ा दीजिएगा। 20 तारीख सोमवार की अष्टमी सबसे बड़ी अष्टमी होती है, क्योंकि शिव और माता पार्वती का मिलन होता है इस दिन, तो ये उपाय जरूर से कीजिएगा। अब बढ़ लेते हैं हम अपने विशेष चौथे उपाय की तरफ, और ये उपाय सबसे ज़रूरी है, सबसे अच्छा है, और जो कि गुरुजी अपनी कथा में बार-बार ये उपाय बताते हैं। तो यहाँ पर आपको लेना है हरा मूंग, जो कि मूंग के दाने लेने हैं, इकतीस मूंग के दाने, इकतीस चावल के दाने। ध्यान रहे चावल खंडित नहीं होने चाहिए, अक्षत होने चाहिए। ये देखिए वीडियो में आप देख सकते हैं, इकतीस चावल के दाने लेने हैं, इकतीस मूंग के दाने लेने हैं और इकतीस ही बेलपत्र लेने हैं। देखिए ये सबको पता है कि इकतीस इकतीस चढ़ाना है सोमवार की अष्टमी को, लेकिन किस तरीके से चढ़ाना है और किसके ऊपर क्या चीज़ चढ़ानी है ये ध्यान से सुन लीजिएगा, क्योंकि ये अष्टमी है, ये साल में दो तीन बार ही पड़ती है और ये अंतिम अष्टमी है, तो इस दिन बिल्कुल भी भूल नहीं करनी चाहिए। और अगर भूल होती है तो फिर महादेव से प्रार्थना करके आप माफ़ी मांग सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो उसको ध्यानपूर्वक देखिएगा। देखिए सबसे पहले आपको इकतीस मूंग के दाने लेने हैं और चावल के और बेलपत्र। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले चावल लेने हैं, जो इकतीस चावल लिए हैं वो आपको शिवलिंग, महादेव की जो शिवलिंग है उनकी दहरी पर, मतलब शिवलिंग की जो चौखट होती है ना चारों ओर किनारों पर, वहां पर चढ़ा देना है। वहां पर चढ़ाने के बाद फिर आपको लेना है नंदी के लिए इकतीस मूंग के दाने और उन दानों को लेकर जो भोले बाबा के सामने नंदी महाराज बैठे होते हैं उनके ऊपर चढ़ाना है, उनका जो उठा हुआ पैर होता है वहाँ पर चढ़ाना है, ठीक है। और जो 31 ये बेलपत्र है ये इस पर तिलक लगाकर माता पार्वती का ध्यान रखकर तिलक लगाकर बिंदी लगाकर अशोक सुंदरी माता की जगह पर करना चढ़ाना है। और उनको चढ़ाने के बाद इसकी जो बेलपत्र की डंडी है वो जलाधारी की तरफ करना है, ठीक है। ये उपाय आपको करना है सोमवार की अष्टमी में और प्रदोष काल में। तो चलिए अब बढ़ लेते हैं हम अपने पांचवें विशेष उपाय की तरफ। आपको लेना है एक कटोरी में दूध, दूध के साथ आपको बेलपत्र लेनी है। ध्यान रहे इसमें बेलपत्र दूध के अंदर नहीं डालनी है, प्यारी सी बेलपत्र ले लीजिए, बिल्कुल कटी फटी नहीं होनी चाहिए। और देखिए जितने भी उपाय हैं ना ये सोमवार के हैं उपाय, तो इस दिन सोमवार के दिन आपको बिल्कुल भी बेलपत्र को नहीं तोड़ना है। आपको अगर बेलपत्र आपने पहले से नहीं तोड़ पाई है तो आप उसको खरीद लीजिएगा, लेकिन तोड़िएगा मत, क्योंकि सोमवार के दिन अगर आप व्रत रखते हैं या सोमवार के दिन अगर आप बेलपत्र तोड़ते हैं तो आपका ये जो आप उपाय करते हैं वो बिल्कुल भी नहीं लगते हैं। आपका इस, इसको करने से आपका कोई काम नहीं बनता है, मतलब फल नहीं मिलता आपको, एक तरह का पुण्य नहीं मिलता। तो आपको इस तरीके से महादेव के ऊपर बेलपत्र चढ़ा देनी है और बेलपत्र चढ़ाने के बाद ये जो दूध है ये दूध भी आपको समर्पित कर देना है महादेव के ऊपर अपनी मनोकामना बोलते हुए। तो इस तरीके से ये जो पांच उपाय थे विशेष उपाय थे। आपको ये जो उपाय हैं ये उपाय ध्यानपूर्वक प्रदोष काल में ही करना है। और ध्यान रहे कि अगर आप मंदिर में ज़्यादा भीड़ हो तो भीड़ के समय थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए। और आपको ये जो जितने भी उपाय हैं ना सब उत्तर दिशा की तरफ बैठकर, मतलब दक्षिण दिशा में बैठेंगे, उत्तर दिशा की तरफ मुंह रखकर आपको ये सारे उपाय करने हैं, क्योंकि उत्तर दिशा की तरफ अगर आप मुंह करके ये उपाय करते हैं तो सारे उपायों के जो फल हैं वो आपको पूर्णतः प्राप्त होते हैं। कोशिश कीजिए कि जब भी आप मंदिर में दर्शन करें, भोले बाबा को कुछ भी अर्पित करें तो दक्षिण दिशा में बैठकर उत्तर दिशा की तरफ मुंह करके आप कुछ भी चीज़ चढ़ाइएगा। तो ये उपाय आपको अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। श्री।